मैं डॉक्टर शिखा अग्रवाल, associate professor, government college Sujangarh. BA part first की क्लास में आज का टॉपिक है अधिनायक तंत्र। पिछली क्लासों में हम लोगों ने लोकतंत्र के बारे में पढ़ा था। लोकतंत्र एक ऐसा शासन था जिसमें जनता स्वयं या अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन करती है। हमने देखा था कि इसका जो व्यवहारिक रूप है उसमें आज प्रतिनिधि शासन प्रचलित है, जैसा भारत में भी है, और सिर्फ स्विट्ज़रलैंड के पांच कैंटन्स में प्रत्यक्ष प्रजातंत्र काम कर रहा है। जहां एक और प्रजातंत्र है जिसमें जनता के पास अधिकार है, जनसंप्रभुता है, समानता, स्वतंत्रता है, निर्वाचित होने का और निर्वाचित करने का अधिकार है, वहीं अधिनायक तंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें शासन सत्ता केवल एक व्यक्ति के हाथ में होती है। आज के युग में भी हम बहुत सारे देशों में निरंकुश शासन व्यवस्थाओं को देखते हैं। एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ पर समय समय पर निरंकुश व्यवस्थाएं या अधिनायकवादी व्यवस्थाएं काम करती हैं, क्रांति के माध्यम से आती हैं या किसी एक व्यक्ति के माध्यम से, विचारधारा के माध्यम से ये व्यवस्थाएं कार्य करती हैं। अधिनायक तंत्र में जिस व्यक्ति के पास सत्ता होती है उसका आदेश ही कानून होता है और उसकी वो जो आदेश देता है उसको पूरा करना या उसकी पालना करना हर नागरिक का कर्तव्य होता है, अन्यथा उस व्यवस्था में सजा का प्रावधान भी बहुत कठोर होता है। जैसा कि अल्फ्रेड कॉबन ने कहा, अधिनायक तंत्र उस एक व्यक्ति का शासन होता है जिसने अपना पद मुख्यतः उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त नहीं किया हो, बल्कि बल प्रयोग और जनसहमति से और साधारणतया दोनों के योग से प्राप्त किया हो। उसके पास निरंकुश प्रभुसत्ता होनी चाहिए, अर्थात समस्त राजनीतिक शक्ति का स्रोत उसकी इच्छा में होना चाहिए और ये क्षेत्र असीमित होना चाहिए। उसे इस शक्ति का प्रयोग स्वच्छंदतापूर्वक कानून के रूप में नहीं बल्कि आदेश के रूप में करना चाहिए और अंत में यह किसी सत्ता द्वारा सीमित न हो, क्योंकि ऐसी सरकारें निरंकुश राज्य के लिए असंगत होंगी। तो एक तरह से अधिनायक तंत्र ऐसा स्वेच्छाचारी शासन है जिसमें स्वेच्छाचारी होने के साथ साथ शासक अत्याचारी भी होता है। सैनिक शासन जब भी आता है तो भी हम यही स्थितियां देखते हैं, व्यक्ति के अधिकार खत्म हो जाते हैं और उसको आदेश दिया जाता है, उनकी पालना करना उसके लिए आवश्यक होता है। कोई भी अधिनायक तंत्र जो है उसमें शासन सत्ता का क्षेत्र असीमित होता है, किसी भी प्रकार का नियंत्रण उसके ऊपर नहीं होता और जो शासक है वो जनसहमति से सामान्य तौर पर काम नहीं करता, बल्कि बल प्रयोग उसमें प्रभावी होता है।
अब देखते हैं अधिनायक तंत्र के प्रकार। अधिनायक तंत्र के प्रमुख रूप से दो प्रकार माने जाते हैं। एक है प्राचीन अधिनायक तंत्र और दूसरा है अर्वाचीन अधिनायक तंत्र, यानी नया अधिनायक तंत्र। सबसे पहले देखेंगे प्राचीन अधिनायक तंत्र को। प्राचीन काल में जो अधिनायक तंत्र हुआ करता था, वो एक ऐसी व्यवस्था के रूप में था जो या तो विशेष संकट उत्पन्न हो गया, उस समय स्थापित किया जाता था, या लोक कल्याण को शीघ्रता से प्राप्त करने के लिए किया जाता था। सामान्य तौर पर रोमन साम्राज्यों में इस प्रकार से एक अधिनायक या विशेष अधिकारी की नियुक्ति की जाती थी जो संकटों का सामना कर सके। उसको ज़्यादा शक्तियाँ दी जाती थी, विशिष्ट शक्तियाँ दी जाती थी और उसे अधिनायक कहा जाता था। इन्हें अधिनायक इसलिए कहा जाता था क्योंकि उन्हें आदेश देने की असीम शक्तियाँ थी। संकट समाप्त होने पर यह पद भी समाप्त हो जाता था और इस तरह एक सामान्य व्यवस्था फिर से काम करने लगती थी। तो इस तरह से अगर हम देखें तो रोमन साम्राज्य में अधिनायक तंत्र एक अस्थायी तौर पर बनाई हुई व्यवस्था होती थी। कानूनी विधि से उसका चुनाव होता था ताकि वो अत्याचारी न बन जाए, कानूनी मर्यादा उस पर रहती थी। कुल मिलाकर के अगर हम देखें तो प्राचीन जो अधिनायक तंत्र है, उसके लक्षण जो हमारे सामने आते हैं, उसमें सबसे पहला है कि अधिनायक पर कानूनी नियंत्रण होता था। उसका लक्ष्य लोक कल्याण था। अधिनायक को वैधता प्राप्त थी क्योंकि उसे बनाया जाता था। अधिनायक उत्तरदायी था उन लोगों के प्रति जिन्होंने उसे बनाया है। समस्त शक्तियाँ अधिनायक में निहित रहती थी। अगर हम इसके उदाहरण देखना चाहें तो एमिलिया का शासक फैरिनी अठारह में ऐसा ही शासक था और सिसिली का शासक गैरीबाल्डी 1860 में इसी प्रकार का अधिनायक था। अब आते हैं अर्वाचीन अधिनायक तंत्र पर। वर्तमान में या आ, हम देखें कि इस प्रकार का जो अधिनायक तंत्र है, जिसे हम अर्वाचीन कह रहे हैं या नया कह रहे हैं, इसमें जो अधिनायक है उसको चुना नहीं जाता, बल्कि आकस्मिक राज्य क्रांति से वो उत्पन्न होता है और शक्ति प्राप्त कर लेता है। ऐसा शासन का जो सत्ताधारी व्यक्ति है वो अपनी इच्छा से चलता है। उनकी राजनीतिक स्थिति का आधार शक्ति और बल प्रयोग है। वो किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं है। जैसे कि हमने प्राचीन में देखा कि वो जिन्होंने उसे बनाया है उसके प्रति उत्तरदायी है, लेकिन यहाँ कोई भी उत्तरदायित्व लेने को जो नया अधिनायक तंत्र है उसमें किसी के प्रति वो उत्तरदायी नहीं होता, क्योंकि वो राज्य क्रांति के माध्यम से अचानक से बनता है। सारी शक्तियाँ राज्य की उस एक व्यक्ति में निहित होती है और वो खुद को ही राज्य का एक मूर्त रूप समझता है। जैसा कि मुसोलिनी कहा करते थे, I am the state, मैं ही राज्य हूँ। एलन बॉल ने अपनी पुस्तक आधुनिक राजनीति और शासन में अधिनायक तंत्र के दो रूप माने हैं और उनके लक्षण भी उन्होंने बताए हैं। सबसे पहला है सर्वाधिकारवादी अधिनायक तंत्र और दूसरा है स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र। सबसे पहले देखेंगे सर्वाधिकारवादी अधिनायक तंत्र की विशेषताएँ। ये जो अधिनायक तंत्र है, मुख्य रूप से बीसवीं सदी में आधुनिक औद्योगिकी और संचार साधनों की प्रगति से अस्तित्व में आया। आधुनिकीकरण लाने की कोशिश की जो सर्वाधिकारवादी बने। सामान्य तौर पर इसमें हम एक दल को देखते हैं जो विचारधारा से संचालित थे और विचारधारा बेहद कठोर थी इनकी। इसमें हम अगर देखें इसके उदाहरण तो उसमें आते हैं जैसे रूस में स्टालिन एक ऐसा ही अधिनायक था, जर्मनी में हिटलर ऐसा ही अधिनायक था और इटली में मुसोलिनी। और पूर्वी यूरोप में जब साम्यवाद का प्रचार प्रसार हुआ तो वहाँ भी कुछ ऐसे सर्वाधिकारवादी राज्य बने। तो इसकी लक्षण जो एलन बॉल ने बताए हैं उसमें सबसे पहला आता है कि सिद्धांततः ये जो व्यवस्था है ये व्यक्तिगत और सामाजिक गतिविधि के सभी पहलुओं से राजनीतिक रूप से संबद्ध होती है। इसमें एक दल राजनीतिक और विधिक रूप से प्रभावी होता है और कोई दल या तो बनाने, बना नहीं पाता कोई, अगर कोई बनाता है तो उसको ख़त्म कर दिया जाता है, किसी और विचारधारा को आगे बढ़ने का मौका नहीं दिया जाता। सैद्धांतिक तौर से इसमें एक स्पष्ट विचारधारा होती है और ये विचारधारा उस व्यवस्था में संपूर्ण राजनीतिक सक्रियता को चलाती है। न्यायपालिका और जनसंपर्क के जो साधन हैं उन पर बहुत कठोर नियंत्रण होता है। आज भी हम देखते हैं जैसे कि उत्तरी कोरिया में जो स्थितियां हैं वो हमारे सामने हैं। जनता के भाग लेने और जनता की स्वीकृति से शासन का वैधीकरण किया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि चुनाव नहीं कराए जाते, दिखाने के लिए चुनाव भी होते हैं और शासन सत्ता का वैधीकरण यानी जनता से स्वीकृति भी प्राप्त की जाती है, लेकिन कोई और विचारधारा क्योंकि नहीं है, कोई और दल नहीं है, तो इसलिए वो शासन निरंतर उसी तरह से चलता रहता है क्योंकि जनता के सामने कोई विकल्प नहीं होता। दूसरा प्रकार है स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र। तीसरी दुनिया का के जो अधिकांश देश हैं, एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के, उनमें हमें स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र दिखाई देता है। ये अस्थायी होता है, स्थायी नहीं है, इसमें कोई विचारधारा नहीं है। औद्योगिक और आर्थिक विकास के अभाव में यह अचानक से उत्पन्न होता है, प्रस्फुटित होता है। इसके जो लक्षण एलन बॉल ने बताए हैं उसमें आता है आ, मुक्त राजनीतिक प्रतियोगिता पर प्रतिबंध है। इसमें अन्य जो विरोधी विचारधाराएं हैं या अन्य जो विचारधाराएं हैं उनको खत्म किया जाता है। इसमें किसी एक निश्चित विचारधारा का अभाव होता है, जैसे कि हमने सर्वाधिकारवादी में देखा कि सामान्य तौर पर कम्युनिज्म या फांसीवादी या नाजीवादी विचारधारा थी, लेकिन जब स्वेच्छाचारी अधिनायक तंत्र होता है तो उसमें कोई निश्चित विचारधारा नहीं होती।
राजनीतिक अनुरूपता और आज्ञाकारिता प्राप्त करने के लिए राजनीतिक सत्ताधारी बल प्रयोग का करते हैं। नागरिक स्वतंत्रताएँ बहुत कम होती हैं और जनसंपर्क और न्यायपालिका पर सरकार का नियंत्रण होता है। यानी जनसंपर्क के जो साधन हैं, चाहे समाचार पत्र है, रेडियो है, टेलीविज़न है, जैसा कि हम देखते हैं कि चीन जैसा हम देखते हैं कोरिया से कोई विचारधारा, कोई संवाद बाहर नहीं आता। इसी तरह से अन्य बहुत से देश हैं ऐसे, युगांडा में जैसी स्थितियाँ थी या अन्य ऐसे देश हैं। अक्सर सेना राज परिवर्तन करती है और स्वतंत्रता के युद्ध के फलस्वरूप सत्ता को हथिया लेती है। राजनीति पर किसी एक गुट विशेष का एकाधिकार रहता है। तो प्रमुख इसके उदाहरण अगर हम देखें तो युगांडा है, लीबिया है, नाइजीरिया है, इसी तरह के देश जो हैं इनमें स्वेच्छाचारी शासन व्यवस्थाएँ देखने को मिलती हैं। अधिनायक तंत्र के कुल मिलाकर के लक्षण क्या हैं उनको हम देखते हैं। देखिए, ये लोकतंत्र विरोधी है, इसमें लोकतंत्र को स्वीकार नहीं किया जाता, उसे भ्रष्ट माना जाता है, अव्यवहारिक माना जाता है, बातूनी लोगों की दुकान उसको कहा जाता है। उदारता विरोधी है, इसमें अधिनायक तंत्र में स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व जैसी कोई विचारधारा नहीं है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता व्यक्ति को नहीं मिलती। अधिनायक का नारा होता है आदेश, अनुशासन और सत्ता, जबकि उदारवाद का होता है स्वतंत्रता, समानता और अधिकार। तो बिल्कुल उल्टा है, इसमें आदेश, अनुशासन और सत्ता को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। हिंसा और शक्ति में ये विश्वास करता है, उसी के माध्यम से अपनी सत्ता को प्राप्त भी करता है और बनाए भी रखता है। तानाशाही का इसमें महत्व होता है। इसमें जैसा मुसोलिनी कहा करते थे, राज्य केवल राजनीतिक संस्था मात्र नहीं है, एक आध्यात्मिक और नैतिक तथ्य है, यह जनता की आत्मा का रक्षक है। प्रत्येक वस्तु, प्रत्येक व्यक्ति राज्य के अंतर्गत और राज्य के लिए है, राज्य के बाहर या उसके विरुद्ध कोई नहीं हो सकता। तो सब कुछ राज्य है, ऐसी तानाशाही मानी जाती है और राज्य का संचालक निरंकुश प्रभुसत्ता प्राप्त होता है। ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता का विरोधी है, इसमें किसी भी प्रकार का अधिकार या व्यक्तिगत स्वतंत्रता नहीं दी जाती। जो अधिनायकवादी राज्य है और अधिनायक है वो पूरी तरह से जीवन के सभी पहलुओं पर नियंत्रण रखता है और राज्य के आदेश और अनुशासन की पालना सबसे महत्वपूर्ण मानता है। उग्र राष्ट्रवाद पर आधारित है। मुसोलिनी और नाजीवाद जो जर्मनी का हिटलर ने दिया था, उनमें राष्ट्र से पृथक व्यक्ति की कोई सत्ता नहीं थी। राष्ट्र स्वयं को सबसे महत्वपूर्ण मानता था और उग्र राष्ट्रवाद यहाँ पर एक तरह से कल्पित तौर पर थोपा जाता है। सर्वाधिकारवाद भी इसकी एक विशेषता या लक्षण है, जिसमें जीवन के प्रत्येक क्षेत्र को नियंत्रित करने का प्रयास किया जाता है। समाज, धर्म, परिवार सभी राज्य के नियंत्रण में होते हैं और जो सत्ता दल है उसकी नीतियों का प्रचार सामाजिक संगठन के माध्यम से किया जाता है। अधिनायक तंत्र में एक ही दल, एक ही गुट होता है, उसी की तानाशाही होती है और उसी के माध्यम से शासन किया जाता है। तो कुल मिलाकर के जो अधिनायक तंत्र है उसमें काफ़ी हद तक निरंकुशता है, सैनिकवाद भी है, एक विचारधारा है, गुट है। और जैसा कि न्यूमैन ने अधिनायकवाद के लक्षण बताए, उन्होंने पाँच लक्षण बताए इसके। ये पुलिस राज्य है, इसमें शक्तियों का केंद्रीयकरण होता है, इसमें एक सर्वाधिकारवादी दल होता है सार्वजनिक जीवन पर, इसमें कठोर नियंत्रण होता है और नागरिकों में भय उत्पन्न करके ये शासन करता है। तो वहीं पर पीटर मर्कल ने इसके चार गुण बताए हैं, चार सॉरी लक्षण बताए हैं कि इनकी जो किताब है वो है पॉलिटिकल कंटिन्यूटी एंड चेंज, और इसमें इन्होंने चार लक्षण जो बताए हैं, इनका कहना है कि सामान्य तौर पर जो उसका शासक होता है वो असाधारण सत्ता युक्त अर्ध दैव तुल्य एक नेता होता है। इसमें जो सरकारी प्रशासन और समाज है उसके सभी संगठक के नियंत्रक के रूप में एक विशिष्ट संगठित जनपुंज दल होता है। शिक्षा व्यवस्था और जनसंपर्क के सभी माध्यमों पर एकाधिकार होता है शासन का, और आतंक और भयभीत करने वाली सुपरिष्कृत व्यवस्था होती है। इसका उदय कैसे हुआ? आधुनिक युग में इसके कारण तीन बताए जाते हैं सामान्य तौर पर। जो हम तीन प्रकार के अधिनायक तंत्र इस समय देखते हैं उसमें दलीय तानाशाही है, जैसे सोवियत संघ की है, पूर्वी यूरोप में थी। सैनिक तानाशाही है, जैसे समय समय पर पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, म्यांमार में आती रहती है। और फासिस्ट तानाशाही है, जैसे स्पेन, पुर्तगाल में किसी समय में हुआ करती थी। मोटे तौर पर अधिनायकवाद के जन्म के कुछ कारण जो गिने जाते हैं उसमें वारसाई की संधि अन्याय पर आधारित थी, जिससे हिटलर और मुसोलिनी अधिनायक बने। आर्थिक संकट, जिसने बहुत सारे देशों की आर्थिक स्थिति बिगाड़ दी और उस समस्याओं के निराकरण के लिए लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में निरंकुश व्यवस्थाएँ जन्म लेने लगी। संसदीय व्यवस्था के प्रति शंकाएँ थी और इसलिए कुछ देशों में अधिनायक तंत्र उभरा। लोकतंत्र बहुत ज़्यादा प्रथम विश्व युद्ध के बाद में स्थापित नहीं हुआ था, लोकतंत्र का कोई अनुभव भी नहीं था, इसलिए उन देशों में अधिनायक तंत्र उत्पन्न हुआ। अब आते हैं अधिनायक तंत्र के गुण। हालाँकि ये लोकतंत्र के बिल्कुल विपरीत है, इसमें आदेश, अनुशासन है, बल प्रयोग है, इसमें जीवन पर पूरा पहरा है, व्यक्ति की स्वतंत्रता अधिकार नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ लोग कहते हैं कि इसके अपने कुछ गुण हैं क्योंकि ये तीव्रता से काम करता है। और हमने देखा था कि प्राचीन जो अधिनायक तंत्र था उसमें शासन सत्ता इसलिए स्थापित की जाती थी कि तीव्र विकास करना है या संकट से उबरना है। तो उसके गुणों में सबसे पहला है कुशलता और दक्षता। शासन सत्ता कुशलता से काम करती है, शीघ्रता से निर्णय लिए जाते हैं और उनका क्रियान्वयन भी शीघ्रता से होता है क्योंकि इस व्यवस्था में अनुशासन होता है। दूसरा है तेज गति से विकास होता है, इसमें एक ही नेता है, उसी तरह की योजनाएँ हैं, एक ही दल है, आर्थिक साधनों का समुचित विकास और उपयोग इसलिए संभव होता है।
संकट काल के लिए उपयुक्त है क्योंकि इसमें सभी निर्णय और आदेश एक ही व्यक्ति देता है, तो ऐसे में आदेशों की एकता बनी रहती है और उन आदेशों पर उचित कार्यवाही करना भी आसान होता है। राष्ट्रीय एकता इससे स्थापित होती है क्योंकि कोई और विकल्प जनता के पास नहीं है और इसलिए जो शासन सत्ता है उसी के प्रति देश प्रेम और सहयोग की भावना बनी रहती है और एक साथ एकता के सूत्र में देश बंधा रहता है। विकासशील देशों के लिए इसे उपयुक्त माना है कुछ लोगों ने, क्योंकि संक्रमणकालीन व्यवस्था में अधिनायक तंत्र में कार्य तेजी से होता है, लक्ष्य निर्धारित होता है, आदेश निश्चित होते हैं और बहुमुखी विकास इससे होता है क्योंकि अनुशासन, व्यवस्था और समृद्धि इससे आती है। और कुछ लोगों का मानना है, कुछ विचारकों का मानना है कि यूरोप में अधिनायक तंत्र की स्थापना के फलस्वरूप तेजी से सामाजिक और आर्थिक पुनर्निर्माण हुआ था। बहुत सारे उद्योग विकसित हुए, समाज में नया आत्मविश्वास आया और जैक्सन ने जैसा अपनी पुस्तक यूरोप सिंस द वॉर में लिखा, स्पेन वासियों के इतिहास में ये पहला अवसर है जब रेलें समय पर चली, अधिनायक के अधीन व्यापार और उद्योग समृद्ध हुए, कृषि फलीभूत हुआ और श्रम संकट दूर हो गए। लेकिन इसके बावजूद भी अधिनायक तंत्र के अपने दोष हैं। सबसे पहला दोष है व्यक्तिगत स्वतंत्रता का हनन करता है, व्यक्ति राज्य का एक साधन मात्र बन के रह जाता है, एक मशीन का पुर्जा बन के रह जाता है, मानसिक दासता में जकड़ जाता है। ये जो सिद्धांत है ये राज्यवाद का समर्थक है, राज्य को सा, साध्य मानता है, व्यक्ति को साधन मानता है, व्यक्ति को दास तुल्य बना देता है। शक्ति पर आधारित है क्योंकि अधिनायक तंत्र की आधारशिला शक्ति है, व्यक्ति की इच्छा नहीं है, इसलिए वो हिंसात्मक और दमनकारी साधनों का प्रयोग करके अपनी शक्ति बनाए रखने के लिए व्यक्ति का दमन करता है। सामान्य तौर पर ये एक अस्थायी शासन है, जनता की सहमति पर आधारित नहीं है, इसलिए क्रांति होना इसमें अवश्यंभावी होता है और जब जनता क्रांति करती है तो उस शासन को पलट देती है, वो सदैव नहीं बना रहता। तो इस तरह से ये जो शासन है इसके अपने बहुत सारे दोष हैं। प्रजातंत्र से ये बहुत अलग है क्योंकि इसका जो लक्ष्य है वो है अनुशासन, आज्ञा पालन, व्यक्ति को साधन मानता मानता है, राज्य को साध्य मानता है, शक्ति आधारित है, स्वेच्छाचारिता आधारित है, प्रचार के माध्यमों पर पूरी तरह से नियंत्रण रखता है, स्वतंत्र प्रेस और न्यायपालिका की स्वतंत्रता इसमें नहीं होती, सरकार किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं है, और शासन जो है वो लचीला नहीं होता। तो ये लोकतंत्र से विपरीत है। हम लोगों ने लोकतंत्र में पढ़ा था कि वो सीमित शासन है, कानून का शासन है, उत्तरदायी शासन है, व्यक्तियों को स्वतंत्रता देता है, अधिकार देता है, अभिव्यक्ति का अधिकार देता है, जन सहमति पर आधारित है, व्यक्ति को साध्य मानता है, प्रचार माध्यमों पर कोई रोक टोक नहीं होती, स्वतंत्र न्यायपालिका होती है और लचीला शासन होता है। अधिनायक तंत्र लोकतंत्र का विकल्प नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें स्वतंत्रता, समानता, सामाजिक और आर्थिक न्याय के लिए कोई स्थान नहीं है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।
तुम ठाकुर
नहीं नहीं आया। अरे गर्म पानी ले लेना मंजू, गर्म पानी ले लिया, ले लेती गर्म पानी इसमें से अभी भी ले ले। अरे पोछा मत लगाना, झाड़ू लगा दे, ऊपर भी लगा दे, नीचे भी लगा दे, रसोई रसोई का पोछा लगा दे। फालतू का को गीला करे, खुद भी का को ठंडी हो।
वो जो बाहर वाली छोटी छत है ना, छोटी छत इस तरफ बाहर वाली छोटी छत है, बारिश की कीचड़ से वो पड़ा हुआ है, वो पानी वो बोरा तो वो डर वो भी लगा देगी छोटी छत पे ही बस। वो जब वो आ रही है ना मकर संक्रांति,
समझी नहीं मैं क्या बोल रही हूँ।
बाहर छत नहीं है ऊपर
ऊपर बोल रही हूँ, तो बाहर बाहर बोल रहे हो तो बाहर में समझी किस चीज़ के लिए बोल रहे हो।
ऊपर
हाँ।
छोटी सी छत है, झाड़ू झाड़ू केवल
हम्म।
बारिश की वो गंदगी आ गई है उधर।
धूप है क्या आज तो?
हाँ धूप तो है आज, लेकिन उसका तो हेज आया था।
धूप है? है?
श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी, बरनउँ रघुबर विमल जसु जो दायक फल चारि। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार बल।